Hello student, good morning to all of you. Let's start today the class 7 English medium subject social science chapter second rise of the regional kingdom. ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर के बारे में हम थोड़ा एक्सप्लेन कर लेते हैं। ठीक है, किस तरह से एक साम्राज्य का उदय होता है इसके बारे में कुछ क्वेश्चंस है इसमें। Choose the correct options, fill up, true false, matching आपको पीडीएफ के द्वारा सेंड कर दिया है। कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, उसको एक्सप्लेन कर देते हैं। पहला क्वेश्चन ये देखते हैं अपन सेक्शन ई का very short answer type question में। State the literal meaning of Rajput, है ना। लिटरल का मतलब होता है शाब्दिक, राजपूत का अर्थ क्या है? The literal meaning of Rajput is the son of king. ठीक है, सन ऑफ किंग मीन्स राजा का जो पुत्र होता है वो होता है राजपूत। ठीक है, तो राजपूत का शाब्दिक अर्थ होता है राजा का पुत्र। Second one, who established the state of Marwa, है ना, मारवा की स्थापना, राज्य की स्थापना किसने की? The Gurjar Pratihars established the state of Marwa in Rajasthan and gain prominence during the rule of Nagabhata. देखिए, जो गुजर प्रतिहार थे उन्होंने स्थापना की थी मारवा राज्य की, कहाँ पर? राजस्थान में। और क्या प्राप्त किया भाई उन्होंने? एंड गेन, गेन मतलब प्राप्त करना, प्रोमिनेंस शोहरत, इज्जत प्राप्त की उन्होंने। और किस शासनकाल में? जो नागाभट्ट थे अब वो शासनकाल में उन्होंने ये सब प्राप्ति को प्राप्त किया है। Next question, what is a Deccan? Deccan क्या है? तो इसको देख सकते हैं हम, the area between the Narmada and the Krishna rivers, है ना, नर्मदा और कृष्णा रिवर्स के बीच का जो हिस्सा होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? डेक्कन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं अब हम। Who wrote the book Kitab अब हिंद? भाई जो किताब अब हिंद है वो बुक किसने लिखी? तो देखते हैं, Al Biruni lived for many years in India, Bharat में वो कई सालों तक रहे। लर्न संस्कृत, उन्होंने संस्कृत भाषा सीखी। And wrote an excellent book, और उन्होंने एक बहुत ही एक्सेलेंट उत्कर्ष, ठीक है, एक किताब लिखी on India.
इंडिया नाम पर एक उन्होंने बहुत अच्छी किताब लिखी जिसका नाम, जिसका शीर्षक क्या था? किताब अल हिंद। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। Question number fifth, name the three powerful kingdom in the south. ठीक है, तीन पावरफुल साम्राज्य के बारे में पूछ रहा है कि तीन पावरफुल साम्राज्य कौन से थे? तो there were, वो थे तीन पावरफुल किंगडम्स इन साउथ, दक्षिण भारत में पल्लव्स, द पांड्याज और चोल। ये तीन ऐसे साम्राज्य थे जो साउथ के सबसे पावरफुल साम्राज्य, सबसे उत्कृष्ट, सबसे शक्तिशाली साम्राज्य में गिने जाते थे। चलिए आगे के जो क्वेश्चंस के आंसर है वो आपको अगले वीडियो में सेंड कर दी जाएगी, अगले पीडीएफ में आपको सेंड कर दी जाएगी, उसको हम देखते हैं, है ना। अभी हमने वेरी शॉर्ट के एक्सप्लेन किए हुए, उसके बाद में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे हम। सेवन्थ क्वेश्चन है इसमें से, इसमें से कोई भी पाँच छः हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। ठीक है, thank you.